सपासन रक्षक मुलाइम सिंग्यादव ने 82 साल क्यूम्र में गुरुगराम के मेदानता अस्पताल में अंतिम सांस ली वो यूपी के सैफ़ाई जिले से जरूर थे लेकिन वो सर्फ यूपी तक सीमित नहीं थे बल्कि वो तो देश के नेता थे वो देश भर के नेता जी थे अपने 55 साल के राजनीति करियर में मुलाइम सिंग्यादव यूपी के मुख्य मंत्री से लेकर रक्षा मंत्री तक का सफर तै कर चुके थे राजनीति का खाड़े के पहलवान अपने काम और फैसलों से सब को चौका दिया करते थे हालांकि कई बार अपने फैसलों के वजह से उन्हें विरोध का भी सामना करना पड़ा था आपको जानकर हैरानी होगी अपने राजनीति करियर में मौकिय ऐसे दो बार मिले जब प्रधान मंत्री बन सकते थे मुलाइम सिंग्यादर लेकिन किस्मत ने साथ नहीं दिया तो कुछ विरोधियों ने भी अडंगा लगा दिया कि उस पत तक पहुच ही नहीं पाए मौकिय रक्षा मंत्री के पत तक तो पहुच ही गए थे देवे गोडा और इंद्रकुमार गुजराल की सरकार में 1996 से 1998 के बीच में दो साल तक भारत के रक्षा मंत्री रहे मौकियादर अपने इस कारेकाल में उन्होंने बहुत से महत्पून फैसले लिये जिसके कारण सेना ने उन्हें बेस्ट रक्षा मंत्री भी बताया था नेता जी भारत के पहले रक्षा मंत्री थे जो सियाचन ग्लेशियर पर गए थे कहा जाता है कि मौलाइम सिंग यादर के रक्षा मंत्री रहते हुए पाकिस्तान ने उन दो सालों में सीज फायर नहीं किया था इसके साथ ही उनके कारेकाल के दौरान ही भारती एसेना ने चीन को चार किलो मीटर पीछे ढखेल दिया था मौलाइम सिंग यादर ने खुद जाकर आदेश दिया था कि सीमा पार से एक भी गुस्पैट नहीं होनी चाहिए रक्षा मंत्री के पद पर रहते हुए कुछ ऐसा रहा था मौलाइम सिंग यादर का कारेकाल सोच ये पाँच दशक से ज्यादा का राजनीतिक सफर जिसमें रक्षा मंत्री रहे तीन बार यूपी के मुखे मंत्री रहे प्रधान मंत्री भी बनने ही वाले थे वो भी एक बार नहीं बलकि दो दो बार लेकिन चूप गए प्रधान मंत्री बनते बनते रहे गए मौलाइम सिंग यादर कैसे प्रधानमंत्री बनने से चूक गए मुलायम सिंग्यादर बात साल 1996 की है लोगसभा चुनावों में कॉंग्रेस को करारी हार मिली थी कॉंग्रेस के खाते में 141 सीटे आई थी वहीं बीजेपी को 161 सीटे मिली थी इसके बाद देवंगत नेता टल भिहरी वाचपेई ने प्रधानमंत्री के रूप में शपत ली थी हालंकि इस सरकार ज्यादा दिन तक नहीं चल सकी थी और मात्रु 13 दिन में ही गिर गई थी बाचपेई सरकार के 13 दिनों में गिरने के बाद सब की नजर अगली सरकार परची की थी कांग्रेस ने सरकार बनाने में दिल्चस्पी नहीं दिखाई ऐसे में सब की निगाहें VP सिंग परची की उनके नाम पर सहमती बन भी गई थी शपत ग्रहन का समय भी तेह हो चुका था सुभा आठ बजे शपत होनी थी लेकिन अचानक मामला बिगड गया कहा जाता है कि लालु प्रसाद यादव और शरद यादव ने रातो रात मुलाइम सिंग यादव का पत्ता साफ कर दिया था जिसके वजह से मुलाइम सिंग यादव पी-म की गदी पर विराजबान नहीं हो पाए थे दूसरा मौका मिला साल 1997 में इस बार भी मुलाइम सिंग यादव के पास पी-म बनने का सुनहरा मौका था लेकिन इस बार फिर दूसरे यादव ने यताउने अडंगी लगा दी मुलाइम सिंग यादव के नام का समर्थन नहीं किया और फिर एक बार प्रधानमंत्री बनते बनते रहे गए थे मुलाइम सिंग यादव। बाद में एक रैली में मुलाइम सिंग यादव ने कहा जरूर था कि लालू प्रसाद यादव, शरद यादव, चंद्रबाबु नाइडू और वीपे सिंग के वजह से वो प्रधान मंतरी नहीं बन सके शायद ये एक मलाल रह गया होगा मुलाइम सिंग यादव को अपनी जीवन में सोचिए दो बार प्रधान मंतरी बन सकते थे लेकिन साथियों नहीं साथ नहीं दिया साथी नेताओं नहीं आखरी मौके पर धोका दे दिया वैसे आप मुलाइम सिंग यादव कि प्रधान मंतरी नहीं बनने को लेकर क्या कुछ कहना चाहते हैं कमेंट कर हमें जरूर बताएं